Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में सीखेंगे गणित के इंपॉर्टेंट सवाल। ऐसे इंपॉर्टेंट सवाल कि एक ही प्रश्न सीखेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि ये प्रश्न दो से तीन चैप्टर में पूछा जाता है, ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है पचपन, तिरपन, छप्पन, उनसठ, इकसठ, उनहत्तर और इकतीस संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। माध्यिका ज्ञात करने के लिए कह रहा है। माध्यिका का मतलब क्या होता है दोस्तों? बीच वाली संख्या। माध्य का मतलब क्या होता है? बीच वाली संख्या पूछ रहा है। तो बीच वाली संख्या इसमें हम कैसे पता करेंगे कौन सी है? इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबको आरोही क्रम में लिखना होगा। आरोही क्रम, ठीक है, आरोही क्रम में हमको इनको लिखना होगा। आरोही क्रम का मतलब है पहले लिखेंगे सबसे छोटी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, इस तरीके से। तो यहाँ चेक करेंगे सबसे छोटी संख्या इकतीस है, तो सबसे पहले इकतीस। अब इकतीस के बाद में कौन सी बड़ी संख्या है इकतीस से? इकतीस से बड़ा दोस्तों तिरपन है, तो तिरपन लिखिए। तिरपन से बड़ा पचपन है, पचपन को लिखिए। अब पचपन से बड़ा छप्पन है, छप्पन लिखना है, ठीक है। छप्पन के बाद में कौन सी संख्या बड़ी है? उनसठ बड़ा है। छप्पन के बाद में उनसठ बड़ा है, उनसठ को लिखिए। उनसठ के बाद में इकसठ बड़ा है, इकसठ को लिखेंगे। और इकसठ के बाद में उनहत्तर बड़ा है। कैसे लिखते हैं आरोही क्रम? पहले सबसे बड़ी, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी, बढ़ते हुए क्रम में लिखते चले जाते हैं। अब ये कह रहा है कि माध्यिका ज्ञात कीजिए। माध्यिका का मतलब होता है कि बीच वाली संख्या ज्ञात करने के लिए कह रहा है, ठीक है। कौन सी संख्या? बीच वाली संख्या। कैसे पता करेंगे माध्यिका हमारी कौन सी है भाई, कैसे पता करोगे? देखिए एक इधर से छोड़ दो, एक इधर से, ठीक है, फिर एक इधर से छोड़ दो, एक इधर से, एक इधर से छोड़ दो, एक इधर से। तो तीन संख्या आपने प्रारंभ से छोड़ दी, तीन संख्या अंत से छोड़ दी, बीच में कौन सी संख्या बची दोस्तों? छप्पन बची। तो यही हो जाएगी आपकी माध्यिका, ठीक है दोस्तों। माध्यिका पूछ रहा था बीच वाली संख्या वो कौन सी हो जाएगी? छप्पन हो जाएगी। और छप्पन दे रखा है आपके बी ऑप्शन में। भाई एक दो तीन चार पाँच छः सात संख्या है टोटल। सात में से तीन छोड़ेंगे प्रारंभ से, तीन छोड़ देंगे अंत से, बीच वाली संख्या मिल जाएगी आपको छप्पन है। तो उम्मीद करूंगा कि सभी को यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया, किसी को भी अब इस प्रश्न में कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक सौ बीस वस्तुओं का क्रय मूल्य अस्सी वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। क्या कह रहा है? एक सौ बीस वस्तुओं का क्या क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब कॉस्ट प्राइस, ठीक है। अस्सी वस्तुओं के, अस्सी वस्तुओं के विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य का मतलब सेलिंग प्राइस के क्या है, बराबर है, तो बराबर कर दीजिए। लाभ प्रतिशत बताइए कितने प्रतिशत का लाभ होगा। सबसे पहले तो कटाएंगे यहां पर, तो बीस से मैं काटूंगा इसे चार बार में और बीस से ये कटेगा छह बार में, ठीक है। अब यहां पर क्या बचा, सीपी है, देखिए इधर ये सीपी है।
अब मैं एसपी को इधर लेके आऊंगा बराबर के इधर, एसपी को बराबर के इधर लाऊंगा तो सीपी के बटे में ये एसपी हो जाएगा बराबर। इधर क्या बचा, चार बचा। अब मैं छः को बराबर के इधर ले जाऊंगा तो चार के बटे में ये छः आ जाएगा। तो कॉस्ट प्राइस चार हुआ, सेलिंग प्राइस छः हुआ। चार रुपए की चीज को आप छः रुपए में बेचोगे, कितने का लाभ हो जाएगा, दो रुपए का लाभ होगा। लाभ या हानि किस पर निकलता है, कॉस्ट प्राइस पर। कॉस्ट प्राइस कितना है, चार है। प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, चार से सौ कटेगा पच्चीस बार में और दो का मल्टीप्लाई पच्चीस से होगा तो ये हो जाएगा पचास प्रतिशत। तो आपसे प्रश्न में क्या पूछ रहा है भाई, लाभ प्रतिशत बता दीजिए कितना है, पचास प्रतिशत का लाभ है। सी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। क्लियर हुई दोस्तों बात? बहुत इजी प्रश्न है, इस प्रश्न को कठिन बिल्कुल मत बनाना, इस तरीके से सॉल्व कीजिए, कभी भी आंसर गलत नहीं आएगा, हमेशा सही आएगा और वो भी कम समय में, बहुत कम समय में आंसर कर पाएंगे आप। ऐसी ट्रिक हम आपको बता रहे हैं। क्लियर हुई बात? अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं का एलसीएम 210 तथा एचसीएफ 35 है, यदि एक संख्या 105 हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रश्न के लिए एक फॉर्मूला होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुने एचसीएफ। ठीक है, ये फॉर्मूला इसको नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। अगर आप इसको पहली बार सीख रहे हैं तो नोट कर लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है और ये प्रश्न इसी से जल्दी सॉल्व होता है। ठीक है, यहां पर कह रहा है कि एक संख्या 105 है, मतलब पहली संख्या 105 है, एक संख्या का मतलब पहली संख्या आपकी 105 है, तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। दूसरी संख्या पता करनी है, दूसरी संख्या को हम x मान लेते हैं। एलसीएम कितना है, 210 है, गुने एचसीएफ आपका 35 है। अब देखिए बराबर में कट जाता है, आमने सामने कटा दीजिए भाई, 35 से 105 पूरा पूरा तीन बार में कटेगा। ठीक है, और तीन सत्ते इक्कीस कटता है और एक ही जीरो। इधर क्या बचा x, तो x का मान कितना निकल के आया 70, और x को आपने क्या माना था दूसरी संख्या, इसका मतलब दूसरी संख्या का मान कितना निकल के आया 70 निकल के आया। प्रश्न सॉल्व हो गया। 35 से 105 कटेगा तीन बार में, फिर तीन से कटाएंगे 210 को, ये 70 बार में कट जाएगा, तो x का मान 70, 70 दे रखा है बी ऑप्शन में, ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर बिना किसी डाउट के। तो जो बच्चे पहली बार सीख रहे हैं इसको नोट कर लीजिए, एक से दो बार प्रैक्टिस जरूर किया करें। देखिए मैं आपको कोई भी प्रश्न बताऊं उसकी प्रैक्टिस अपने हाथों से एक से दो बार जरूर करिए। अपने हाथों से करेंगे तो जिंदगी भर के लिए याद हो जाएगा, ये मान लीजिए। बस अपने हाथ से प्रैक्टिस जरूर किया करें। बहुत बच्चों की शिकायत रहती है कि हम भूल जाते हैं, भूलने का कारण यही होता है कि आप प्रैक्टिस नहीं करते हो खुद से। हमने सिखा दिया, आपकी समझ में तो आ गया, लेकिन भूलने का कारण यही होता है कि आपने उसकी प्रैक्टिस नहीं की। खुद से जरूर सॉल्व कीजिए प्रश्न को अपने हाथों से जरूर, हमेशा के लिए याद हो जाएगा, मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, यदि तीन संख्याएं एक अनुपाते तीन अनुपाते पांच के अनुपात में हैं तथा उनका योग दस हजार आठ सौ है तो सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो। भाई तीन संख्याएं हैं, ये पहली संख्या, ये दूसरी संख्या और ये तीसरी संख्या, इनका हमें अनुपात दे रखा है एक अनुपाते तीन अनुपाते पाँच और उनका सभी का योग हमारे पास कितना है, दस हजार आठ सौ योग है। तो मैंने आपको क्या बताया, अगर प्रश्न में योग दे रखा है तो अनुपातों का भी योग कर लेंगे, कर लीजिए पांच और तीन आठ और एक नौ। तो अनुपात के योग से टोटल योग में डिवाइड दे दीजिए, कितनी बारी जाएगा, नौ एक कम नौ, एक बचेगा अठारह, नौ दूने का अठारह और दो जीरो बारह सौ बार में गया। पूछ रहा है कि सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो। भाई जो अनुपात में सबसे बड़ा होगा वही संख्या सबसे बड़ी होगी, तो अनुपात में सबसे बड़ा कौन है, पांच है, तो इसका मतलब तीसरी संख्या सबसे बड़ी होगी। बारह पंचे कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा और दो जीरो मतलब छः हजार। तीसरी संख्या सबसे बड़ी है छः हजार है, छः हजार दे रखा है सी ऑप्शन में। अगर पूछ लेता कि सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटा अनुपात पहली संख्या का एक, बारह का मल्टीप्लाई एक से करते बारह सौ आंसर आ जाता, बारह सौ। ठीक है, पूछता कि बीच वाली संख्या बताइए या दूसरी संख्या, तो दूसरी संख्या का अनुपात तीन है, बारह तिरिक का कितना छत्तीस कर देते हैं, तो ये कितना हो जाता है छत्तीस सौ। क्लियर है, पहली संख्या भी निकाल सकते हैं, दूसरी भी और तीसरी भी। सबसे बड़ी संख्या वही होगी जिसका अनुपात सबसे बड़ा होगा, तो तीसरी संख्या का अनुपात सबसे बड़ा है तो तीसरी संख्या सबसे बड़ी हो गई छह हजार। सभी को यह प्रश्न भी क्लियर होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक ट्रेन 10 सेकंड में एक स्थिर वस्तु को पार करती है, यदि ट्रेन की चाल 25 मीटर पर सेकंड है तो ट्रेन की लंबाई क्या है। लंबाई का मतलब क्या, दूरी पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है दोस्तों आपसे, दूरी। दूरी बराबर क्या फॉर्मूला होता है, चाल गुने समय। चाल गुने समय या समय गुने चाल कर लो, ठीक है, चाल गुने समय, ये फॉर्मूला होता है दूरी बराबर। कुछ बच्चे समय को पहले लिख देंगे, चाल को बाद में लिख देंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, करना तो गुना ही है। जैसे मान लीजिए आपको दो गुने तीन करना है तो इसमें तीन पहले लिख दो, दो बाद में लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम आएगा, दो त्रिक का छः आएगा और तीन दूने का छः आएगा। ठीक है, तो कंफ्यूज होने वाली इसमें कोई बात नहीं होती, मल्टीप्लाई में आगे पीछे लिख दो, कोई परेशानी नहीं, आंसर वही आता है। दूरी पूछ रहा है आपसे। अब देखिए यहां पर चाल कितनी है, पच्चीस की है। इसमें चेंज दोस्तों कुछ भी नहीं करना, क्योंकि चाल जो दे रखा है आपको मीटर पर सेकंड में है, दूरी मीटर में है, तो इसमें चेंज नहीं करना। समय भी आपको सेकंड में दे रखा है, कुछ भी चेंज इसमें आपको नहीं करना। समय कितना है, दस सेकंड का। ठीक है, दूरी हमको पता करनी है। पच्चीस का गुना कर देंगे दस से तो कितना हो जाएगा, पच्चीस से कम पच्चीस और एक ही जीरो दस। तो दूरी यहां पर हमारी कितनी निकल के आ रही है, दो सौ पचास मीटर की। ये आपके प्रश्न का सही आंसर है। बताइए किसकी समझ में इतना आसान प्रश्न नहीं आया होगा।
दूरी बराबर होता है चाल गुने समय, चाल 25 की है, समय 10 का है, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे 250 मीटर की ट्रेन निकल के आ गई। ये आसान इसलिए है क्योंकि इसमें कुछ चेंज करना ही नहीं है। अगर आपके यहाँ पर चाल दे देता किलोमीटर पर घंटे में तो इसको हम चेंज करते मीटर पर सेकंड में, क्योंकि समय हमारा सेकंड में है और मीटर में पूछ रहा है, चेंज करना पड़ता। लेकिन चेंज जब करना ही नहीं है आपको। देखिए मैं आपको पहले ही बता दूं कि टाइम, स्पीड और डिस्टेंस के आपको प्रश्न देखने हैं तो प्लेलिस्ट हमारा बना हुआ है टाइम स्पीड डिस्टेंस के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप उस प्लेलिस्ट को जाइए देखिए, सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, सभी तरीके के प्रश्न वहां पर कराए गए हैं। तो प्लेलिस्ट को एक बार पूरा देख लिए, फिर आपको कोई प्रश्न दोबारा नहीं देखना पड़ेगा। सभी प्रश्न आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, सभी प्रश्न एक बार प्लेलिस्ट को आप देख लीजिएगा। तो मैं उम्मीद करूंगा जितने भी प्रश्न कराए हैं सभी आपको अच्छे से समझ में आ गए, किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट आपको नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।